आज हम बात करने वाले कर्णवासरम की कर्णवासरम उत्राखंड में इस्तित गड़वाल जनपद में कोट दुआर से 14 किलोमेटर की दूरी पर परवतों की गोद में इस्तित कर्णवासरम एक एतियासिक तथा अतियंत महत्वपून परियाटक इस्थल माना जाता है मानली नदी के तट परिस्तित कर्णवासरम एक अनूठा असरम है और यहां घने जंगलों और सुर्मय पहाडियों से घिरावाए कोट द्वार भावर छेत की पर्मुक एतियासिक धरोवरों में कर्णवासरम जो है सर्व पर्मुक माना गया है जिसका पुराणों में विश्रित उलेख भी मिलता है हजारों वर्सपूर पौराणिक युग में जिस मालनी नदी का उलेख मिलता है ये इस्तान रिशिमुनियों की तप इस्तली भी थी जहां पर वे शाधना में लिए मोक्ष की प्राप्ती के लिए कठोर तप करते थे और कर्णव आश्रम वही आश्रम है जहां हस्तिनापुर के राजा दुशियन तथा शकुंतला के प्रणय के पश्चात भरत का जन्म हुआ था झाल कलांतर में भरत के नाम पर हमारे देश का जो नाम है भारत पड़ा शकुन्तला रिशी विश्व मित्र वा अप्शरा मेनका की पुत्री थी माली नदी के तट के दोनों उगे घंगोर जंगल के बीच कर्णवासरम में इस बहदुर बालक ने अपना बचपन जंगली जानवर तथा सेरों के बच्चों के साथ खेलते वे बिताया बड़े होकर इस बालक को चक्रवर्ती समराथ भरत के नाम से जाना गया जिसने इस विशाल भूकंड पर कई वर्षों तक राज्य किया कर्णवासरम जो किसी काल में एक सम्रिद्ध गुरुकुल था आज एक छोटा सा आशरम है इस नवीन आशरम में पाँच परतिमाएं हैं कर्णवारिशी कश्या रिशी सकुन्तला दुशियंत एवं पाँचवी परतिमा भरत की है जिन्हें सेर के दाद गिंते दिखाया गया है कर्णवासरम के आसपास के छित्र में कई फलदार व्रिक्ष है हिमाले की तलहटी में इस्तित यहां इस्तान भरपूर भोजनवा जल से परिपूर्ण होने के कारण आशरम के लिए सरवादिक उप्युक्त इस्तान है इसलिए यहां कल्पना करना कठिन नहीं है कि कर्णवासरम यहां क्यों इस्तापित किया गया कर दो हर वर्ष बशन पंचमी के अशर पर कर्णवासरम में तीन दिन तक मेला चलता है कर दो